दोस्तों, एक किस्सा याद आता है बचपन का। नानी के घर की जो छत थी ना, जो मेन रूफ था, बिल्कुल ऊपर था, उसकी कोई एक्सेस नहीं थी, कोई सीढ़ी नहीं थी। तो उनकी छत पे एक दीवार होती थी, उसमें ना छेद थे, जैसे विंडो होती है वैसे छोटे छोटे बहुत सारे छेद थे। तो छत पे पहुँचने का जो मेन छत थी, रूफ था, उस पर पहुँचने का एक ही तरीका था कि उन छेदों पे चढ़ के बड़ी मुश्किलों में ऊपर पहुँच जाओ। एक बार मैंने अपने मामा को ऊपर जाते देख लिया और वहां वो काफी देर तक खड़े रहे, एंजॉय किया और हमें थोड़ा सा चिढ़ाया। तो मेरी बड़ी इच्छा हुई कि मैं भी ऊपर चढ़ूं, लेकिन रास्ता कठिन था, एक्सपीरियंस जीरो था, कैसे चढ़ूं। लेकिन मैंने भी कसम खा ली, मैं कुछ दिन के लिए वहां पे था तो मैंने सोचा रोज कोशिश करूंगा और छत पे ऊपर चढ़ जाऊंगा। तो दोस्तों, अगले दिन से मैंने कोशिश करना शुरू कर दिया। कुछ कदम चढ़ता फिर गिर जाता, फिर कुछ कदम चढ़ता फिर गिर जाता। चोट लग गई, खून बह गया, कई बार गिर गया। फिर अगले दिन कोशिश करी, थोड़ा सा और ऊपर चढ़ा। और दोस्तों, घर वापस जाने से सिर्फ एक दिन पहले मैं छत पे फाइनली चढ़ गया। हालांकि दोस्तों, ऊपर पानी की टंकी और बंदरों के मल के अलावा कुछ भी नहीं था, तो भी ये बहुत बड़ी विक्ट्री थी, मुझे बहुत खुशी हुई ऊपर चढ़ के। और फिर मैंने अपने कजन्स को, भाई बहनों को चढ़ाया, जो कि बेचारे नहीं चढ़ पाए। तो दोस्तों, ये छोटी सी जीत थी जिसके लिए मैंने बहुत मेहनत करी, बहुत कोशिश करी। अब मैं आपको बताऊंगा कि मैंने आपसे अपनी लाइफ का इंसिडेंट क्यों शेयर किया। तो दोस्तों, लोग मुझसे पूछते हैं कि क्या SUCCESS FAILURE का बाई प्रोडक्ट है? FAILURES ही SUCCESS को जन्म देता है? क्या FAILURES इतने इंपॉर्टेंट हैं कि उनके बिना SUCCESS नहीं मिल सकती? तो दोस्तों, मेरा जवाब है हाँ, और मैं आपको बताता हूं कि क्यों। दोस्तों, सबसे पहली बात, जितने ज्यादा FAILURES होंगे मतलब आपने उतना ज्यादा कोशिश की है, ट्राई किया है। जितनी ज्यादा कोशिश की है मतलब उतना ही आप डेडिकेटेड हो, फोकस्ड हो अपने गोल्स के प्रति। तो जितने FAILURES हो रहे हैं उतना ही आपकी डेडिकेशन का पता चल रहा है और यह एहसास हो रहा है कि आप SUCCESS से बहुत ज्यादा दूर नहीं हो। दोस्तों, सबसे जरूरी बात है कि आपके जो भी FAILURES होते हैं वो आपका सामना आपके डर से कराते हैं। इंसान जिस चीज से डरता है ना, उससे बहुत दूर भागता है, एफर्ट्स नहीं लगा पाता और पीछे हट जाता है। और सबसे ज्यादा लोग डरते हैं FAILURES से, एम्बेरसमेंट से। जितनी बार FAIL होगे, अपने डर का सामना करोगे, उतने ही मजबूत बनोगे, स्ट्रांग बनोगे, मैच्योर बनोगे, वाइज बनोगे। आगे बढ़ने की, लड़ने की काबिलियत आएगी, उतना ही आसानी से आप आगे FAILURES को फेस कर पाओगे। और जितना आसानी से FAILURES को फेस कर पाओगे उतना ही नजदीक SUCCESS के पहुंच जाओगे, क्योंकि दोस्तों, डर के आगे ही जीत है।
दोस्तों, आपके FAILURES आपको सिखाते हैं। इस दुनिया के सबसे बड़े गुरु ही हमारे FAILURES हैं। वो हमें जीना सिखाते हैं, जीने के रूल सिखाते हैं, मजबूत बनाते हैं। लाइफ का जिम है FAILURES। अगर एक इंसान सिर्फ अच्छी ही लाइफ जीता रहेगा तो वो कुछ भी नहीं सीख पाएगा, मजबूत नहीं बन पाएगा, कमजोर रहेगा। और एक इंसान लाइफ की ऊंचाइयां नीचाइयां देखेगा, परेशानियां झेलेगा, उतना ही मजबूत बन जाएगा, मैच्योर बन जाएगा, सरकमस्टेंसेस से डील करने की ताकत और समझदारी आ जाएगी। और लाइफ बहुत बड़ी है, बहुत बड़े बड़े FAILURES भी आने हैं, बहुत बड़ी बड़ी SUCCESSES भी आनी है, उनके लिए आप आज से ही तैयार हो जाते हो। जितने FAILURES फेस करोगे उतना ही ताकतवर बनते चले जाओगे। दोस्तों, अपने FAILURES की रिस्पेक्ट करो, आदर करो, उनसे सीखो। दोस्तों, जितनी आप कोशिश करते हो आप FAIL होते हो, उतना ही अपनी रिसोर्सेस, अपना टाइम, अपने एफर्ट्स आप इन्वेस्ट कर रहे हो। पीछे हटने की गुंजाइश कम हो रही है। जितना ज़्यादा आपने अपने आप को किसी चीज़ में लगा दिया, उतना ही आप उससे बाहर आने के लिए कम सोचोगे। आपने एक दिमाग में सिर्फ प्लान बनाया, मुझे ये करना है, आसानी से पीछे हट जाओगे। साल दो साल मेहनत करी, कई बार FAIL हुए, पैसा लगा दिया, रिसोर्सेज लगा दी, एनर्जी लगा दी, तो पीछे हटना इतना आसान नहीं होगा। आपको एक ही रास्ता नजर आएगा, वो है SUCCESS की तरफ। जितने ज़्यादा एफर्ट्स डालते जाओगे, FAILURES का सामना करते चले जाओगे, उतना ही SUCCESS की तरफ आगे बढ़ते जाओगे, क्योंकि पीछे मुड़ने का रास्ता बड़ा लगेगा, कठिन लगेगा, तो आगे ही बढ़ते चले जाओगे। दोस्तों, आपके FAILURES ये दिखाते हैं कि आप कितनी कोशिश कर रहे हो। लाइफ में सक्सेसफुल होने का एक ही तरीका है, वो है कोशिश करना। बाकी आपके एफर्ट्स, आपकी किस्मत, आपका वक्त सब मिलके बताएंगे कि आप सक्सेसफुल होते हो नहीं होते हो। तो इसलिए अगर आप FAIL हो रहे हो, मतलब आप कोशिश कर रहे हो, मतलब आपके SUCCESS होने के चांसेस बढ़ते जा रहे हैं, क्योंकि सक्सेसफुल होने का एक ही तरीका है, वो है कोशिश करना। Thank you दोस्तों।